नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप LiveCities देख रहे हैं। ममता बनर्जी वर्सेस सीबीआई का बवाल जिस तरह से आगे बढ़ रहा है वो तो आप देख ही रहे हैं। बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी कलकत्ता रवाना हुए, उनके धरने में शामिल हुए और उसके बाद एक ट्वीट किया। अब इस ट्वीट के जवाब में जदयू प्रवक्ता Neeraj Kumar ने भी कुछ लिखा है, हम आपको सुनाते हैं Neeraj Kumar ने क्या लिखा, फिर बताएंगे कि तेजस्वी ने Nitish Kumar के बारे में ऐसा क्या कह दिया था कि Neeraj Kumar से रहा नहीं गया और एक करारा जवाब तेजस्वी को नीरज ने दिया। दरअसल Neeraj Kumar ने लिखा है, दर्द तो लाजमी है, आपके पिताजी लालू प्रसाद यादव जी को भी चारा घोटाले में पकड़ने के लिए सीबीआई को सेना तक से मदद के लिए कहना पड़ा था। अब यह दर्द तो सालता होगा। निर्लजता की आपकी प्रकाष्ठा आपको मुबारक। जिसका पिता जेल में घोटाला में सजा काट रहा हो वह दूसरे पर उंगली उठाए। Neeraj Kumar ने Tejashwi Yadav पर तंज कस दिया है। दरअसल इससे पहले Tejashwi Yadav ने अपने ट्वीट में क्या लिखा था हम वो भी आपको बताते हैं। Nitish Kumar जी सृजन घोटाले में अपनी गर्दन बचाने के लिए बीजेपी और उसकी सहयोगी सीबीआई के डर से चादर ओढ़कर पलंग के नीचे दुबके हुए हैं और ऊपर से पलंग को कंबल से ढकवा दिया है। तो Tejashwi Yadav ने कहा कि Nitish Kumar सीबीआई और बीजेपी के डर से पलंग के नीचे छुप गए, तो Neeraj Kumar ने भी करारा जवाब Tejashwi Yadav को दिया। कहा कि जिसके पिता खुद सजा काट रहे हों वो दूसरे पर सवाल उठाएं, साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन दिया है। तो जाहिर सी बात है कि पूछ रहे हैं Tejashwi Yadav से, लेकिन ये सीबीआई से जुड़ा मामला खूब गर्माता जा रहा है। लालू प्रसाद यादव भी सीबीआई द्वारा दर्ज चारा घोटाले मामले में अभी सजा काट रहे हैं। उन्नीस सौ सत्तानवे का जिक्र किया है Neeraj Kumar ने, जब लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री थे, उन्हें अरेस्ट करने के लिए जो अधिकारी, सीबीआई के जो अधिकारी जिन्हें जिम्मेवारी सौंपी गई थी लालू प्रसाद यादव को अरेस्ट करने की, यूएन विश्वास, उन्होंने जो दानापुर की हमारी कैंप है आर्मी की, उसे इत्तलाह कर दिया था कि जरूरत पड़ सकती है आर्मी की, क्योंकि लालू प्रसाद यादव जितने बड़े जनाधार वाले नेता हैं, माहौल खराब होने का डर था। हालांकि लालू प्रसाद यादव खुद सरेंडर करने को तैयार थे और जो उन्होंने याचिका दायर की थी जमानत की, वो खारिज हो गई थी। तो आनन फानन में वो तारीख 27 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे की थी जब rabri Devi ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और फिर लालू प्रसाद यादव को गिरफ्तार कर बेऊर जेल भेजा गया। इसी घटना का जिक्र करते हुए Neeraj Kumar ने Tejashwi Yadav पर पलटवार किया है। Tejashwi Yadav ने सृजन घोटाले का जिक्र करते हुए Nitish Kumar का नाम उससे जोड़ा था और बीजेपी और सीबीआई के डर से छुपे होने की बात कही थी। मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है। सीबीआई और ममता बनर्जी फिलहाल आमने सामने है और हमने भी जिक्र किया जब बिहार में सीबीआई और सरकार आमने सामने हुई थी उस घटना का। आप बने रहे LiveCities के साथ, क्योंकि बिहार से जुड़े सारे अपडेट्स हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।